गुड मॉर्निंग आप सबको। सिक्स्थ क्लास का Kla setu का टॉपिक है हमारा। आज हम Amrita Sher-Gil के बारे में जानेंगे। फोर्टी सिक्स पेज है। Amrita Sher-Gil जैसा चित्र में दिखाया गया है, बहुत अच्छी प्रसिद्ध चित्रकार थी, बहुत ही मार्मिक हृदय था उनका। उनका जन्म 1913 और मृत्यु 1941 में। तो इनका जो जीवन क्रम है वो 28 वर्ष का रहा। तो आइए आज हम इसके बारे में डिटेल से जानते हैं, आपको सिखाते हैं इनकी चित्रकारियाँ, इनके लेख जो नोट्स में उपलब्ध हैं। तो शुरू करते हैं।
ये Amrita Sher-Gil की कुछ फ़ोटोज़ ली गई हैं। इनमें Amrita Sher-Gil भारतीय पहनावे में दिख रही हैं और Amrita Sher-Gil की ये एक बहुत प्रसिद्ध चित्रकारिता है। हिल वुमेन है जो पहाड़ी औरतें हैं। इसमें इसमें एक लड़की दिखाई गई है, ब्लू ड्रेस में है। इसकी प्रसिद्ध चित्र था ये। ये मदर इंडिया है। उसके बाद ब्रह्मचारी Amrita Sher-Gil का प्रसिद्ध चित्र था। ब्राइड्स टॉयलेट एक दुल्हन के लिए श्रृंगार हो रहा है। इसमें पीले और लाल रंग के कैमल्स दिखाए गए हैं। उसके बाद तीन लड़कियाँ दिखाई गई हैं।
Amrita Sher-Gil बहुत अच्छी चित्रकार थी। जन्म भारत में नहीं हुआ था, लेकिन भारत से उनका बहुत ही लगाव था, क्योंकि उनके पिता भारतीय थे, माता विदेशी थी, हंगरी से थी। Amrita Sher-Gil की जन्मभूमि भारत नहीं थी, किंतु कर्मभूमि भारत थी। उन्होंने अपना जितना भी कार्य किया वो भारत में ही किया। भारत के बारे में हर उस चित्रण का उसने आलेख किया है जो उन्होंने अपनी आँखों से देखा। एक वास्तविक चित्रण उन्होंने किया है भारत के बारे में। अपनी कला के माध्यम से एशिया और यूरोप के मध्य एक पुल का निर्माण किया जो दो संस्कृतियों के समन्वय का प्रतीक था। तो आपने जाना अभी तक कि Amrita Sher-Gil को भारत से कितना लगाव था। Amrita Sher-Gil का जन्म 30 जनवरी 1913 बुडापेस्ट हंगरी में हुआ। पिता का नाम सरदार उमराव था, इनकी माता हंगरी की थी। भारत में इनका आगमन सन 1921 में हुआ और सन 1929 तक ये शिमला में रही। सन 1929 से 1934 तक पेरिस के कला महाविद्यालय में शिक्षा ग्रहण की। वे हमेशा भारतीय चित्रण पद्धति की तरफ खिंचती रही। 1932 में इनको टोरसो चित्र पर ग्रांड सोलन का पुरस्कार सम्मान मिला। 1932 में इन्होंने एक चित्र बनाया था, उसका शीर्षक इन्होंने रखा था टोरसो। चित्र का नाम ग्रांड सोलन का पुरस्कार इनको मिला था। 1934 में भारत आने पर उन्होंने भारतीय जीवन को अच्छी तरह जाना और उसमें ही खो गई। उन्होंने भारतीयों के जीवन को अपने चित्रों में उतारा। मदर इंडिया 1935 में बनाया, चित्रित किया और उस मदर इंडिया के अंदर इन्होंने एक सत्य की अभिव्यक्ति की। हर चीज़ को सत्य की तरफ से देखा गया, सत्य की अभिव्यक्ति की गई, सत्य को ही दर्शाया गया 1935 में मदर इंडिया चित्र में। फिर सेकंड था उनका हिलमैन। तो हिलमैन में उन्होंने भूख की त्रासदी का वर्णन किया है, जो हमारे भारत में उन्होंने अपनी आँखों से वो चित्रण देखा कि पहाड़ी जो आदमी होते हैं वो भूख के मारे तड़पते रहते हैं, तो उन्होंने भूख की त्रासदी का वर्णन हिलमैन में किया। हिल वुमेन, जो पहाड़ी औरतें होती हैं, उसमें भी उन्होंने भूख की त्रासदी का वर्णन किया है, जो चित्र से दर्शाया गया है। तीन महीने अभावपूर्ण जीवन का भाव, जब तीन महीने उन्होंने चित्र बनाया तो उसमें उन्होंने एक अभावपूर्ण जीवन जिसमें सुख सुविधाओं की कमी थी, तीन बहनों के जीवन में हर चीज़ का अभाव था, वह उसमें दर्शाया गया है। अपने पिता का चित्र, आत्मीयता, कृतज्ञता, इसमें एक आत्मीयता झलकती है। उन्होंने अपने पिता का चित्र बनाया है, उनके प्रति उनका प्यार, प्रेम, करुणा का भाव झलकता है। ब्रह्मचारी, ब्रह्मचारी जो चित्र उन्होंने बनाया उसमें उन्होंने जीवन में धार्मिक रूढ़िवादिता का चित्रण किया है। जो हमारे जीवन में धार्मिक रूढ़िवादिता होती हैं उसको उन्होंने इस चित्रण में दर्शाया है। बालिका वधू और अछूत बालिका, ये जो दो चित्र भी उन्हीं के द्वारा हैं लास्ट वाले, तो उनके ये चित्र थे जो मुख्य थे, जो बहुत प्रसिद्ध हुए। उसके बाद जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में डॉक्टर विक्टर एगन से इनका विवाह किया। जीवन काल 28 वर्ष का रहा इनका। इनका जीवन काल 28 वर्ष का रहा। 30 जनवरी 1913 को ये जन्मी थी और जुलाई में इनका विवाह डॉक्टर विक्टर एगन से हुआ उन्नीस सौ उनतालीस में। तो 28 वर्ष का इनका जीवन काल रहा। कलाक्रम, जो इन्होंने कला का कार्य किया 1935 से 1941 तक, सात वर्ष तक। तो सात वर्ष तक इन्होंने कला का कार्य किया। कला का मुख्य बिंदु इनका भारत रहा। इन्होंने भारत की हर चीज़ का वर्णन किया जो इन्होंने देखी थी।
इनके और कुछ चित्र इस प्रकार हैं। वधू का श्रृंगार, the story of tailor, Ganesh पूजन, ग्राम्य दृश्य, camels, two women, still life, आराम, वधू, लाल काले हाथी, अंतिम चित्र। ये सब इनके चित्र हैं, इनकी चित्रकारी है, ये उनके नाम हैं। तो आप सबको ये सब लिखने हैं, याद करने हैं। उनके अनेकों चित्रों में उन्होंने भारतीय ग्रामीण जीवन को दर्शाया है। वे हमेशा कहा करती थी, कला का संबंध आत्मा से होता है। तो कला का संबंध आत्मा से होता है, ये सबको पता है। जब तक हम आत्मा से रुचि नहीं लेंगे, हम उस कार्य को बड़े अच्छे तरीके से नहीं पूर्ण कर सकते। कला सत्य की अनुकृति है, कला ही पूर्ण ज्ञान है। तो वे ऑयल कलर्स की छाया प्रकाश पद्धति में काम करती थी। उन्होंने कहा था, जैसे जैसे मैं नए चित्रों का सृजन करती हूँ, मेरा मन उनमें डूबता चला जाता है। अपनी कला के माध्यम से सदैव आंतरिक शांति की खोज करती थी। Art and education, Indian art today, traders of art today in India, इन लेखों में भारतीय परिस्थितियों का उल्लेख किया गया है। ये तीन लेख हैं, इन्होंने इसमें भारतीय परिस्थितियाँ, जो भारतीय जीवन है, उसको दर्शाया गया है। तीस चित्र उनको नई दिल्ली, उनके नई दिल्ली संग्रहालय में हैं। उनकी मृत्यु पाँच दिसंबर 1941 लाहौर में, पाकिस्तान में हुई। तो 1941 को वो हमेशा के लिए संसार को छोड़ के हमसे विदा हो गई, हमें छोड़कर यहाँ चली गई। लेकिन उनकी जो चित्रकारी है वो हमेशा हमें उनकी याद दिलाती है। लेकिन उनकी चित्रकारी ने हमें बहुत कुछ सिखाया है और हम चाहते हैं हम उनको हमेशा याद रखें। इतनी अच्छी चित्रकार जो भारत की कर्म भूमि के लिए जी, भारत की परिस्थितियों का चित्रण किया और भारत के लिए कर्म करते करते दुनिया को छोड़कर चली गई। तो आपने अब इसको पढ़ा, इसको समझा, अब इसको आपको कॉपी में उतारना है, इसको लर्न करना है।